कि लंदन से उठ के कोहिनूर यहाँ आ गया और भाई B M W X seven में लगा दिया। आजकल तो हम भी स्मार्ट लग रहे हैं। <laughs> आपको इतने सारे बटन्स पीछे ही बूट स्पेस में देखने को मिलते हैं, जितने की हमारी गाड़ियों में आगे डैशबोर्ड में देखने को मिलते हैं। प्राइस है एक लाख छत्तीस हजार, सॉरी एक करोड़ पच्चीस, अरे रे रे। हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है कार्तिक। तो गाइस सामने खड़ी है the all new BMW X7। जी हाँ गाइस, ये है B M W X seven forty I M sport. ये एम स्पोर्ट वाली B M W X seven है। इसमें क्या कुछ फीचर्स देखने को मिलते हैं, क्या कुछ एक्स्ट्रा देखने को मिलता है, क्या खास देखने को मिलता है जो कि ऑनर इसके ऊपर डेढ़ करोड़ रुपए स्पेंड करता है। आज की वीडियो में ये सारी चीज़ें जानने वाले हैं। और आज की वीडियो कोई नॉर्मल नहीं होगी, आज की वीडियो होगी तगड़ी, यानी कि आज की वीडियो में हवाई बातें होने वाली हैं, फुल हवाई बात है। यानी कि भाई गाड़ी ही डेढ़ करोड़ की है, गाड़ी में क्या खास मिलता है, ऐसा क्या खास है भाई जो लोग इसके पीछे इतने दीवाने रहते हैं। तो आज की वीडियो में फुल करोड़ों की बातचीत होगी, क्योंकि भाई सामने खड़ी है B M W X seven, गाड़ी डेढ़ करोड़ की है भाई। और आपको बता दूं, वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले देता हूं मैं आपको डिस्क्लेमर। आज की वीडियो में कोई भी ऐसी बात नहीं करूंगा जो कि नॉर्मल है। नॉर्मल इन द सेंस जैसे टायर्स कैसे मिलते हैं, सीट्स कैसे मिलती हैं, ये वाली बातें होंगी ही नहीं भाई। वही बातें होंगी कि भाई ऑनर डेढ़ करोड़ क्यों स्पेंड करता है इसके ऊपर, ये मतलब हाई एंड बातें होंगी। ये नॉर्मल बातें तो हम करते ही हैं, अल्टो के साथ भी करते हैं, इसमें ऐसे टायर मिलते हैं, ऐसी सीट्स मिलती हैं, फिर तो वही बात हो जाएगी ना, गाड़ी की बेइज्जती हो जाएगी। यानी कि हाथ में वो बी एम डब्ल्यू की चाबी और फिर भी आप वही बातें करो, फिर तो वही कहावत होगी ना कि हाथ में दिया सोने का कटोरा फिर भी तुम्हें भीख ही मांगनी है उसमें।
इनके हाथ में सोने का लोटा दिया ना, फिर भी इन्होंने सिर्फ भीख ही मांगना है।
तो स्टार्ट करते हैं इसकी फ्रंट प्रोफाइल से। तो फ्रंट पे आपको ऐसी कुछ नज़र आती है B M W X seven की आई कैची लुक, यानी कि लुक एकदम बेहतरीन मिलती है, कोई भी कमी देखने को नहीं मिलती। स्टार्ट करते हैं इसके हेडलैम्प से। तो गाइस बी एम डब्ल्यू में आपको लेजर हेडलैम्प्स देखने को मिलते हैं, जिनकी मैचिंग आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। यानी कि ये है बी एम डब्ल्यू के लेजर हेडलैम्प्स। इसमें आपको ड्यूल प्रोजेक्टर देखने को मिलते हैं, यानी कि आपको सामने देख रहे होंगे दो दो प्रोजेक्टर, एक है इस साइड एक है इस साइड। अब आप सोच रहे होंगे कि ये दोनों प्रोजेक्टर होंगे हाई बीम और लो बीम के लिए, लेकिन बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। ये दोनों प्रोजेक्टर और लो बीम के लिए, जी हाँ गाइस, ये दोनों ही प्रोजेक्टर लो बीम के लिए देखने को मिलते हैं। बात करते हैं हाई बीम की। आप सोच रहे होंगे हाई बीम कहाँ गया, भाई हाई बीम भी इसमें है, आपको बताता हूँ। हाई बीम देखने को मिलता है इन सबके नीचे, ये देखो रिफ्लेक्टर, यानी कि हाई बीम आपको रिफ्लेक्टर में देखने को मिलेगा। ये वाले हाई बीम, यहाँ आपको नीचे की ओर हाई बीम देखने को मिलते हैं और ऊपर की ओर दो दो प्रोजेक्टर देखने को मिलते हैं लो बीम के लिए। जनरली गाड़ियों में एक प्रोजेक्टर देते हैं, उसी में भी आपको वही हाई बीम लो बीम देखने को मिल जाता है। बाकी साइड में आपको ऐसी कुछ देखने को मिलती है ब्रॉड सी दिखने वाली ग्रिल। ग्रिल आपको क्रोम फिनिश में देखने को मिलेगी, यानी कि ग्रिल के अराउंड आपको क्रोम देखने को मिल जाता है। बाकी बीच में आपको सिल्वर फिनिश देखने को मिलेगी। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई ग्रिल बंद क्यों है, भाई ये ग्रिल है खुलने वाली और चालू होने वाली। जैसे ही गाड़ी स्टार्ट होती है तो ये ग्रिल हो जाती है ओपन, यानी कि अभी ये बंद है, गाड़ी भी बंद है, और जैसी गाड़ी स्टार्ट होगी तो ये ग्रिल भी ओपन हो जाती है। बाकी यहाँ पर आपको कैमरा देखने को मिलेगा, क्योंकि गाड़ी में 360 डिग्री कैमरा आता है और ऊपर की ओर देखने को मिलता है प्यारा सा बी एम डब्ल्यू का लोगो। भाई इसी की वैल्यू है जब भी गाड़ी डेढ़ करोड़ की है। बाकी नीचे को देखने को मिलते हैं आपके फॉग लैंप्स।
फॉग लैम्प आपको यहाँ देखने को मिलेंगे जो कि एलईडी है, यानी कि पूरा सेटअप आपको एलईडीज का ही देखने को मिलता है। बाकी बात करते हैं पार्किंग सेंसर्स की, तो इसमें आपको काफ़ी सारे पार्किंग सेंसर्स देखने को मिलते हैं। चलिए गिनते हैं।
एक, दो, तीन, चार और चार, पाँच और छः।
इसमें आपको छः छः पार्किंग सेंसर्स देखने को मिलते हैं, यानी कि जनरली गाड़ी में दो दो पार्किंग सेंसर्स नहीं देती कंपनियां, इसमें आपको छः देखने को मिलते हैं। क्योंकि भाई कंपनी है भाई, गाड़ी डेढ़ करोड़ की है, पैसे कहाँ ले जाओगे भाई, पैसे भी तो हैं डेढ़ करोड़। खैर छोड़ो, बात करते हैं साइड प्रोफाइल की। तो साइड से ऐसी कुछ देखने को मिलती है BMW X7 की ऑल न्यू लुक। तो स्टार्ट करते हैं इसके टायर से। अब वही बात आ गई, अभी तो कह रहा था टायर्स की बात नहीं करेंगे, अब क्या करें, कर लेते हैं भाई। 21 इंची के जो टायर है, तो स्टार्ट करते हैं इसके टायर्स और अलॉय व्हील से। तो टायर आपको कॉन्टिनेंटल के देखने को मिलते हैं, जिनकी प्रोफाइल है two eighty five forty five R twenty one. जी हाँ गाइस, आपको इसमें 21 इंची के टायर्स देखने को मिलते हैं। लोग भाई अपनी स्कॉर्पियो में आफ्टर मार्केट डेढ़ दो लाख रुपए के अलॉय व्हील्स डलवाते हैं, इक्कीस इक्कीस बाईस बाईस इंची। कंपनी भाई कंपनी से ही दे रही है, देख रहे हो। X7 में आपको 21 इंची के अलॉय व्हील्स देखने को मिल जाते हैं और जिनके डिजाइन भी काफ़ी खूबसूरत है, देख पा रहे हो आप। आपको एकदम डायमंड का डिजाइन में आपको एक अलॉय व्हील्स देखने को मिलेंगे, उसी के बीच में आपको BMW का लोगो देखने को मिलेगा और सबसे नीचे को आपको एम स्पोर्ट की बैचिंग भी देखने को मिलती है। यानी कि ये गाड़ी एम स्पोर्ट वाली है, इसमें आपको कुछ एक्स्ट्रा पावर देखने को मिलती है। तो जैसा कि एम स्पोर्ट वाली गाड़ी है तो इसमें आपको कैलिपर्स पर भी आपको एम स्पोर्ट की बैचिंग देखने को मिलेगी और आपको कैलिपर्स ब्लू कलर में देखने को मिलते हैं और चारों ही आपको डिस्क ब्रेक्स देखने को मिलती है। बात करते हैं इसके ओ आर बी एम्स की, तो ओ आर बी एम्स आपको बॉडी कलर ही देखने को मिलते हैं, जो कि आपको यहाँ पर ही आपको टर्न इंडिकेटर देखने को मिलेगा, उसी के नीचे देखने को मिलता है कैमरा और यहाँ आपको फेंडर पर एम स्पोर्ट की बैचिंग देखने को मिलेगी। भाई गाड़ी एम स्पोर्ट है तो आपको बैचिंग भी जगह जगह देखने को मिल जाती है, यानी कि कंपनी बताना चाहती है कि गाड़ी हमारी एम स्पोर्ट दमदार गाड़ी है। खैर बात करते हैं डोर हैंडल्स की, तो ऐसे कुछ देखने को मिलते हैं body colour door handles. Door handles आपको कोई भी क्रोम में देखने को नहीं मिलते, वो बात अलग है हमारी क्रेटा में आते हैं। बाकी डोर हैंडल्स पर भी आपको काफ़ी सारे फीचर्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि यहाँ आपको रिक्वेस्ट सेंसर देखने को मिलता है, अंदर की ओर आपको लाइट भी देखने को मिलती है। जैसे कि आपको बताऊं डोर्स में आपको लाइट भी देखने को मिलेगी। बाकी बात करते हैं नीचे को, नीचे को आपको एक फुट रेस्ट भी देखने को मिलता है, क्योंकि भाई गाड़ी है काफ़ी ऊंची और अभी तो ये मतलब लो पे खड़ी है, यानी कि इसमें आपको एयरमेटिक सस्पेंसर भी देखने को मिलता है। गाड़ी काफ़ी ऊंची हो जाती है, अभी तो ये सबसे लो पर है, यानी कि जैसे ही इसका सस्पेंशन हाई होगा तो ये गाड़ी काफ़ी ऊंची हो जाएगी और चढ़ने में काफ़ी परेशानी भी होती है। इस वजह से कंपनी इसमें फुट रेस्ट भी लगा कर देती है। अब ये मुझे कंफर्म नहीं है आफ्टर मार्केट लगवाया एक्स सीरीज में या फिर कंपनी लगा कर देती है, अगर आपको पता हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना। बाकी बात करते हैं रियर डोर की, तो रियर डोर भी आपको एग्जैक्ट वैसा ही देखने को मिलता है। और अगर इसमें आपको सॉफ्ट टच डोर भी देखने को मिलते हैं, यानी कि ये मैंने किया डोर ओपन, अगर बाई चांस गलती से मैंने डोर बंद नहीं कर पाया तो ऐसे छूट गया तो ये ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। देखो ये क्या अंदर, यानी कि इसमें आपको सॉफ्ट क्लोज डोर भी देखने को मिलते हैं। बाकी यहाँ आपको फ्यूल लिड देखने को मिलेगी। अब ये फ्यूल लिड क्यों खुली हुई है पता नहीं, इस पर चल रहा है भाई पीपीएफ का काम, शायद पीपीएफ की वजह से ही फ्यूल लिड खुली होगी। तो जैसा कि इसकी फ्रंट प्रोफाइल इतनी ही ज़्यादा ब्रॉड है, उसी हिसाब से इसकी रियर प्रोफाइल ही उतनी ज़्यादा ब्रॉड है, क्योंकि भाई रियर प्रोफाइल भी उतनी ज़्यादा ज़रूरी होती है जितनी की फ्रंट प्रोफाइल। तो आपको रियर प्रोफाइल भी उतनी ऊंची, उतनी ही ब्रॉड देखने को मिलेगी। तो रियर में ऐसी कुछ देखने को मिलती है इसकी लुक। यहाँ पर देखने को मिलता है आपको फुली एलईडी टेल लैंप्स, यहाँ पर आपको ब्रेक लाइट वगैरह देखने को मिलेगी। बाकी टर्न इंडिकेटर भी आपको फ्लोटिंग वाले देखने को मिलते हैं और नीचे को आपको रिफ्लेक्टर भी देखने को मिल जाते हैं। बाकी यहाँ आपको X7 की बैचिंग देखने को मिलेगी, BMW का लोगो देखने को मिल जाएगा। और यहाँ आपको X drive forty I, X drive मतलब यह फोर बाई फोर गाड़ी, यानी कि ऑल व्हील ड्राइव का ऑप्शन देखने को मिलता है। अपने यहाँ जनरली गाड़ियों में फोर बाई फोर की बैचिंग देते हैं ऑल व्हील ड्राइव की, लेकिन भाई ये है महंगी गाड़ियाँ, इसमें आपको एक्स ड्राइव की बैचिंग देखने को मिलती है। एक्स ड्राइव मतलब ये है फोर बाई फोर। खैर अब ओपन करते हैं इसके बूट को और बताता हूँ आपको बूट। तो ये हुआ इसका बूट ओपन। तो बूट आपको इलेक्ट्रॉनिक देखने को मिलता है, यानी कि आप इलेक्ट्रॉनिक ही ओपन कर सकते हैं, कोई भी आपको मैनुअल का काम देखने को नहीं मिलेगा। अब आप सोच रहे होंगे कि ये आधा बूट क्यों ओपन हुआ है। भाई आधा नहीं, आधा ऐसे ओपन होता है। ये किया मैंने नीचे, अब आधा हुआ ऐसे ओपन। आप यहाँ बैठ सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। कैंपिंग पर गए हैं तो आप यहाँ पर बैठ कर आराम से अपना, यानी कि ये काफ़ी वेट उठा सकता है। आपको इसमें सब कुछ ऑटोमेटिक देखने को मिलेगा। भाई डेढ़ करोड़ खर्च किए हैं तो आपको कोई भी अपने हाथ पैर नहीं चलाने, फुली ऑटोमेटिक देखने को मिलेगा। भाई इसमें आपको इतने सारे बटन्स पीछे ही बूट स्पेस में देखने को मिलते हैं जितने कि हमारी गाड़ियों में आगे डैशबोर्ड में देखने को मिलते हैं। यानी कि इन बटन से आप सीट को फोल्ड एंड अनफोल्ड कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर आपको बूट लैम्प भी देखने को मिल जाता है। भाई सीट यानी कि तीनों सीट्स फोल्ड करने के बाद भी आपको काफ़ी अच्छा खासा स्पेस देखने को मिल जाता है। देख रहे हो कितना, यानी कि आप दो बैग तो रख सकते हैं, यानी कि आप दो ट्रॉली बैग आराम से रख सकते हैं। बाकी यहाँ पर आपको BMW की ही स्टैंडर्ड फर्स्ट एड किट देखने को मिलती है। बस यही फ़ायदा है, मतलब बोलते हैं ना पैसे गए हैं, लेकिन पैसे भाई यहाँ देखते हैं। जैसे देख रहे हो ये बैग है या फर्स्ट एड किट है, इस पर भी आपको BMW की बैचिंग देखने को मिलती है। बस यही कुछ चीज़ें हैं जो कि इन्हें प्रीमियम बनाती हैं। बाकी यहाँ पर आपको दोनों तरफ बूट लैम्प देखने को मिल जाता है। खैर इसे करते हैं बंद। इसे बंद करने के लिए ये मैंने कहा होगा, ये हुआ बूट बंद। बाकी करते हैं इसको भी बंद। तो ये हो चुके हैं भाई, दो पार्ट में बंद होता है, यानी कि इसकी डिक्की दो पार्ट में बंद होती है। खैर अब चलते हैं इसके इंटीरियर में। इंटीरियर में जाने से पहले सबसे पहले दिखाता हूँ आपको इसकी की, यानी कि इसमें आपको कैसी की देखने को मिलती है। तो भाई BMW X7 में आपको ऐसी कुछ की देखने को मिलती है जिससे कि आप lock, unlock and boot open कर सकते हैं, यानी कि होल्ड करके रखोगे तो बूट भी ओपन हो जाता है। बाकी इसमें आपको एक स्मार्ट की भी देखने को मिलती है, यानी कि आप उसी की से आगे व गाड़ी पीछे भी कर सकते हैं, वो होती है स्मार्ट की। खैर अब बात करते हैं इसके इंटीरियर की, क्योंकि भाई मेन है इसका इंटीरियर। अब चलते हैं इसके इंटीरियर की ओर।
तो गाइस ये है BMW X7 M Sport का इंटीरियर, जो कि फुली ड्यूल टोन में देखने को मिलता है, यानी कि इसमें आपको टेन कलर का इंटीरियर देखने को मिलता है। यह इसका फुली प्रीमियम इंटीरियर, यह है BMW X7 का इंटीरियर। इसमें आपको टेन कलर के साथ साथ ब्लैक कलर की फिनिश भी देखने को मिलती है और सारा डैशबोर्ड ही आपको सॉफ्ट टच फिनिश में देखने को मिलता है। बाकी बीच में आपको वुडन वर्क भी देखने को मिलता है और बीच बीच में आपको सिल्वर फिनिश भी देखने को मिलेगी। यानी कि यह है इसका ओवरऑल इंटीरियर। गेट को करते हैं बंद और एक्सप्लोर करते हैं इसके इंटीरियर को, क्योंकि भाई इसके इंटीरियर में इतने ज़्यादा फीचर्स हैं, यानी कि हम गिनते गिनते थक जाएंगे, लेकिन ये देते देते नहीं थकते। तो स्टार्ट करते हैं इसके स्टीयरिंग व्हील से। तो गाइस ये है इसका फुली ऑटोमेटिक स्टीयरिंग व्हील। इस साइड आपको मल्टीमीडिया के कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं और इस साइड देखने को मिलते हैं क्रूज कंट्रोल। इसमें आपको अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पर आपको पेडल शिफ्टर्स भी देखने को मिलते हैं। अब भाई स्टीयरिंग भी आपको ऑटोमेटिक देखने को मिलता है, जैसे कि यहाँ से आप मैनुअली इसे ऊपर या नीचे कर सकते हैं। ये किया मैंने ऊपर और ये हुई आगे की ओर और ये गई अंदर, यानी कि फुली ऑटोमेटिक सिस्टम देखने को मिलता है। बाकी यह है कुछ इसके एनिमेशंस, एनिमेशंस भी आपको काफ़ी स्पोर्टी देखने को मिलते हैं। बाकी इस साइड आपको इंडिकेटर्स के कंट्रोल देखने को मिलते हैं और इस साइड देखने को मिलता है आपको वाइपर्स के कंट्रोल। जनरली गाड़ियों में, यानी कि हमारी इंडियंस गाड़ियों में इस साइड आपको इंडिकेटर के कंट्रोल देखने को मिलते हैं, लेकिन इस साइड आपको वाइपर के कंट्रोल देखने को मिलते हैं, लेकिन इसमें उल्टा है, यानी कि जर्मन गाड़ियों में आपको उल्टे सिस्टम ही देखने को मिलते हैं। तो गाइस अब एक्सप्लोर करते हैं इसके सेंट्रल कंसोल को, क्योंकि भाई सेंट्रल कंसोल में इतने ज़्यादा फीचर्स हैं, यानी कि इसे एक्सप्लोर करते करते शाम हो जाएगी। तो गाइस इसमें आपको 14 इंच का टच स्क्रीन डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि Android Auto and Apple CarPlay support के साथ आती है। इसमें आपको सारे कुछ फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, यानी कि आप इस टच स्क्रीन डिस्प्ले से सारा कुछ कनेक्ट करके देख सकते हैं। बाकी चेक करते हैं इसके टच स्क्रीन डिस्प्ले को और देखते हैं इसमें कैसा टच रेस्पॉन्स देखने को मिलता है।
ये कुछ इसकी इन्फॉर्मेशन यानी कि ड्राइव इन्फॉर्मेशन चेक करते हैं, कितनी चली यानी
व्हीकल स्टेटस, यानी कि कितना टायर प्रेशर है, engine oil level, check control messages, यानी कि सर्विस रिक्वायरमेंट, सारा कुछ आप यहीं से जान सकते हो। जैसे कि इसके चारों टायर्स में फुल हवा है तो ये ओके दिखा रहा है, मतलब आपको सारा कुछ डाटा आपको इसी टच स्क्रीन डिस्प्ले में देखने को मिल जाता है। बाकी नीचे को आपको देखने को मिलते हैं एसी के कंट्रोल्स, यानी कि यहाँ पर आपको एसी देखने को मिलेगा और नीचे को आपको एसी के कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं। भाई आप सोच सकते हो कि इसमें एसी कितने जोन होगा, सिंगल जोन, ड्यूल जोन, ज़्यादा से ज़्यादा थ्री जोन, यानी कि हमारी गाड़ियों में सिंगल जोन ही आता है, ज़्यादा से ज़्यादा दो जोन आ जाता है। लेकिन भाई इसमें आपको फाइव जोन एसी देखने को मिलता है, यानी कि इस साइड वाले अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, इस साइड वाले अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं और पीछे वाले इस अपने हिसाब से, ये वाले भी अपने हिसाब से, बाकी थर्ड रो वाले भी अपने हिसाब से, यानी कि इसमें आपको फाइव जोन एसी देखने को मिलता है। भाई यहीं जाते हैं पैसे, बोलते हैं ना डेढ़ करोड़ क्यों स्पेंड किए, भाई यहाँ स्पेंड किए, ये है वजह, यहाँ स्पेंड करते हैं।
खैर बात करते हैं नीचे को। नीचे को आपको वॉल्यूम के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। बाकी यहाँ कुछ बटन्स भी देखने को मिलते हैं। बाकी यहाँ पर आपको कुछ कंपार्टमेंट देखने को मिलता है, यानी कि इसे करते हैं ओपन, ये हुआ ओपन। यहाँ पर आपको दो कप होल्डर्स देखने को मिलते हैं और ये दोनों ही कप होल्डर्स आपको कूल्ड एंड नॉन कूल्ड देखने को मिलते हैं, यानी कि आप इस पर कोल्ड ड्रिंक रख दोगे तो ये गर्म भी कर देगा और ठंडा भी कर देगा। बाकी यहाँ पर आपको बारह वोल्ट का पावर सॉकेट देखने को मिलता है, सिगरेट लाइटर भी आप यहाँ से जला सकते हैं, यूएसबी का पोर्ट देखने को मिल जाएगा। बाकी ये है इसके कंट्रोल्स, यानी कि ये हुआ ब्लू लाइट जल गई तो ये कोल्ड कर रहा है, बाकी ये हुआ हॉट, यानी कि इसमें अब जल गई रेड लाइट, अब ये कर रहा है हॉट, यानी कि आप यहाँ से सारा कुछ कंट्रोल कर सकते हो। बस इन्हीं लग्जरी चीज़ों की वजह से भाई पैसे जाते हैं डेढ़ करोड़, और कोई वो चीज़ नहीं है, बस यही चीज़ें हैं जो कि लोगों को इम्प्रेस करती हैं। बाकी यहाँ पर आपको ऐसा कुछ देखने को मिलता है प्रीमियम सा गियर नॉब। भाई गियर नॉब देख के तो प्यार सा हो गया भाई, देख रहे हो ऐसा नहीं लग रहा जैसे कोई डायमंड रखा हो, ऐसे लग रहा है भाई कोहिनूर यहीं आ गया, यानी कि लंदन से उठ के कोहिनूर यहाँ आ गया और भाई B M W X seven में लगा दिया। मतलब एकदम डायमंड के शेप में आपको गियर नॉब देखने को मिलता है। गियर नॉब यहाँ से आप रिवर्स, न्यूट्रल, ड्राइव और मैनुअल मोड पर ही चला सकते हैं। बाकी यहाँ पर आपको एक डायल देखने को मिलता है और यहीं आपको एक टच पैड देखने को मिलेगा, यानी कि आप इससे कुछ करोगे तो टच पैड है, यहाँ से आपको टच पैड देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पर आपको कुछ कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं। कंट्रोल्स यानी कि यहाँ पर आपको मीडिया के कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं, होम कंट्रोल, यहाँ पे आपको कुछ ऑफ रोडिंग के कंट्रोल्स भी देखने को मिलते हैं, यानी कि ट्रैक्शन ऑफ या ऑन करने के, और पता नहीं क्या। बाकी यहाँ पर आपको कुछ मोड्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि sports mode, comfort mode, eco pro, adaptive एवं ऑटो, यानी कि इसमें आपको कुछ मोड्स भी देखने को मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पर देखने को मिलता है इसका एयरमेटिक सस्पेंशन के बटन, यानी कि इसमें आपको एयरमेटिक सस्पेंशन देखने को मिलता है। तो एयरमेटिक सस्पेंशन के बटन आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं, यानी कि यहाँ से अप एंड डाउन भी कर सकते हैं, गाड़ी अप एंड डाउन हो जाती है। बस अब बात करते हैं इसके push start and stop button की, यानी कि जनरली गाड़ियों में push start and stop button कहाँ होता है, किसी में इस साइड होता है तो किसी में इस साइड होता है, लेकिन भाई ये है BMW, अब इसमें कुछ डिफरेंट तो होगा ही। तो भाई इसमें आपको यहाँ पर push start and stop button देखने को मिलता है, देख रहे हो यहाँ पर आपको push start and stop button देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पर देखने को मिलता है आर्मरेस्ट, आर्मरेस्ट भी टू साइड में ओपन होता है। बाकी यहाँ पर आपको कुछ स्टोरेज देखने को मिल जाएगा और आर्मरेस्ट आपको नॉन कूल देखने को मिलेगा। बाकी आर्मरेस्ट में आपको चार्जिंग सॉकेट जरूर देखने को मिल जाता है। बात करते हैं इसके ग्लव बॉक्स की, तो ग्लव बॉक्स ऐसा कुछ देखने को मिलेगा जिसमें कुछ रखा हुआ है। बाकी यहाँ पर आपको सॉफ्ट टच फिनिश देखने को मिलेगी, यानी कि सॉफ्ट टच फिनिश तो आपको जगह जगह देखने को मिलेगी। भाई वीडियो भले ही लंबी हो रही हो, क्या करें भाई, चीजें ही इतनी है। पूरे डैशबोर्ड में आपको सॉफ्ट टच फिनिश देखने को मिलती है। बात करते हैं ड्राइवर साइड डोर की, तो ड्राइवर साइड डोर पर आपको ऑल फोर पावर विंडोज के कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं, ORVM एडजस्ट करने के कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं और यहाँ से आप बूट भी ओपन कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पर आप बूट भी ओपन कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर आपको मेमोरी सीट्स के फीचर्स भी देखने को मिलते हैं, यानी कि एक नंबर और दो नंबर पर आप मेमोरी सीट्स फिक्स कर सकते हैं, यानी कि एक पर दबाया तो अपने आप एडजस्ट हो गई। अब और अगर किसी ने दो पे सेट कर रखा होगा तो धूप अपने आप पहुंच जाएगी। बाकी इसमें हार्मन कार्डन के स्पीकर्स देखने को मिलते हैं। स्पीकर शायद में 14 देखने को मिलते हैं, मुझे कंफर्म नहीं, लेकिन इस आपको 14 स्पीकर्स देखने को मिलते हैं। बात करते हैं इसके स्पीडोमीटर की, तो स्पीडोमीटर आपको फुली डिजिटल देखने को मिलेगा। जी अगर फुली डिजिटल स्पीडोमीटर देखने को मिलता है। इस साइड आपको स्पीड देखने को मिलेगी और इस साइड पता चलेगा इसका आरपीएम, यानी कि इसमें आपको 260 तक की मार्किंग देखने को मिल जाएगी और 7 तक आरपीएम देखने को मिलेगा, यानी 7000 तक आरपीएम की रेटिंग देखने को मिल जाएगी। बाकी इसमें आप काफी सारी इंफॉर्मेशन भी ले सकते हैं, जैसे कि डिस्टेंस टू एम्प्टी, कितने किलोमीटर चलेगी, कितने किलोमीटर चल चुकी है, काफी सारे फीचर आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। बाकी ऊपर की ओर आपको सनवाइजर देखने को मिलता है, रूफ आपको ब्लैक देखने को मिलेगी और सनवाइजर पर आपको वेरिटी मिरर भी देखने को मिलेगा और उसी के साथ साथ आपको एक लैंप भी देखने को मिल जाएगा। बाकी ये है मेरी शकल, आजकल तो हम भी स्मार्ट लग रहे हैं। <laughs> बाकी रूफ आपको फुली ब्लैक देखने को मिलती है, इसमें आपको फुली ब्लैक रूफ देखने को मिलेगी और ऊपर की ओर देखने को मिलता है सनरूफ, इसमें आपको पैनोरामिक सनरूफ देखने को मिलता है। भाई पैनोरामिक सनरूफ नहीं, पैनोरामिक सनरूफ का भी पापा है, यानी कि आपको पीछे भी सनरूफ देखने को मिलेगा। देख रहे हो, एक सनरूफ, दो दो सनरूफ, इसमें आपको दो दो सनरूफ देखने को मिलते हैं। खैर अब चलते हैं, सॉरी पीछे चलने से पहले आपको दिखाता हूँ इसके सिटिंग कंफर्ट की। भाई इसमें आपको फुली इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टेबल सीट्स देखने को मिलती है, यानी कि इससे आप आगे पीछे ऊपर नीचे। तो चलो अब मैं आपको BMW के खास चीज दिखाता हूँ। इसमें आप थाई सपोर्ट को भी एडजस्ट कर सकते हैं, यानी कि ये किया मैंने आगे तो थाई सपोर्ट हुआ आगे, देख रहे हो आगे जा रहा है, यानी कि आपको काफी अच्छा थाई सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। बाकी इसे आप पीछे भी कर सकते हैं। ये हुआ कि जो इसका थाई सपोर्ट। तो अब चलते हैं इसके रियर वाली सीट्स पर। तो ये सीट करता हूँ सबसे पीछे और देखते हैं रियर सीट पर आपको कितना कुछ कंफर्ट देखने को मिलता है।
एलआईसी जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी।
तो चलिए अब चलते हैं इसके रियर सीट्स पर। भाई गाड़ी भले ही डेढ़ करोड़ की हो, लेकिन इसमें आपको अभी भी अल्टो वाला सिस्टम देखने को मिलता है, ऊपर नीचे। तो अब चलते हैं इसके रियर सीट्स की ओर और एक्सप्लोर करते हैं इसके रियर सीट्स को। तो भाई ये सीट है फुल पीछे, यानी कि मैंने फुल पीछे कर रखी है। तो फुल पीछे करने के बाद देखते हैं आपको कितना स्पेस देखने को मिलता है। ये सीट मैंने की फुल पीछे, भाई फुल पीछे करने के बाद भी आपको काफ़ी अच्छा खासा स्पेस देखने को मिल जाता है, यानी कि देख रहे होंगे मेरे पास काफ़ी अच्छा खासा लेग स्पेस देखने को मिल रहा है। बाकी यहाँ पर आपको पर्सनल टच स्क्रीन डिस्प्ले देखने को मिल रही है, यानी कि आप कुछ भी लगा सकते हैं। बस यहीं पैसे जाते हैं भाई, इसी चीज़ के डेढ़ करोड़ हैं, यानी कि सबके लिए दोनों के लिए अलग अलग टच स्क्रीन डिस्प्ले देखने को मिलेगी, यानी कि ये अपने हिसाब से देखेंगे और हम अपने हिसाब से देखेंगे, यानी कि आप इसमें मूवी वगैरह भी देख सकते हैं और मैप भी वगैरह लगा सकते हैं। क्या इसे करते हैं बंद, स्टार्ट करते हैं पैसेंजर साइड डोर से। तो पैसेंजर साइड डोर पर भी आपको काफ़ी सारे कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं। ये हो गया इसका generally window up and down का बटन। बाकी ये वाले बटन्स आपको कर्टेन ओपन करने के देखने को मिलते हैं, यानी कि ये बटन मैंने किया ओपन तो ये हो चुका है कर्टेन ऊपर। भाई डेढ़ करोड़ यहीं जा रहे हैं और कहीं नहीं जा रहे। इस साइड आपको कर्टेन के बटन्स देखने को मिल जाते हैं। बाकी ऊपर की ओर आपको लाइट देखने को मिलेगी जो कि वाइट है, और ये बटन पता नहीं किस चीज़ के हैं, मुझे समझ नहीं आ रहा।
यानी कि आप यहीं से बैठे बैठे उस साइड का भी कर्टेन एडजस्ट कर सकते हैं और सनरूफ भी पीछे कर सकते हैं। यानी कि ये बटन है सनरूफ का, जैसे मैंने रोका सनरूफ और सनरूफ आगे करना है तो ये गया सनरूफ आगे। भाई इसी चीज़ के डेढ़ करोड़ है, मतलब आप यहाँ बैठे बैठे सारा कुछ कंट्रोल कर सकते हैं। उस साइड का कर्टेन भी कर सकते हैं, देखो वो गया नीचे, अपने साइड का तो जा ही रहा है, यानी कि दोनों साइड के कर्टेन्स एडजस्ट कर सकते हैं। यहीं से सनरूफ खोल सकते हैं, ये हुआ सनरूफ ओपन, और यहाँ से आप पता नहीं क्या क्या कर सकते हैं, यानी कि आप काफ़ी सारा एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर आपको एक स्पीकर देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको एक ट्विटर देखने को मिल जाएगा और पूरे में आपको सॉफ्ट टच फिनिश देखने को मिलेगी। और भाई ये है कैप्टन सीट्स वाला वेरिएंट, यानी कि यानी कि इसमें आपको कैप्टन सीट्स देखने को मिलती हैं। ये हुई इसकी कैप्टन सीट्स, यहाँ पर आपको आर्मरेस्ट भी देखने को मिल जाता है। ये है मेरा बैग, बैग को करता हूँ मैं यहाँ। बाकी यहाँ पर आपको आर्मरेस्ट भी देखने को मिलेगा। और अब चलते हैं इसके रियर सीट्स की ओर। भाई रियर सीट्स पर ही कुछ खास देखने को मिलता है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो अब चलते हैं इसके रियर सीट्स पर। रियर सीट्स पर जाने के लिए यहाँ पर आपको कुछ जगह देखने को मिलेगी और ये गया मैं रियर सीट्स की ओर। रियर सीट्स रियर सीट्स पर आपको काफ़ी ठीक ठाक कंफर्ट देखने को मिल जाता है, यानी कि मतलब इतना अच्छा नहीं कहूँगा लेकिन ठीक ठाक स्पेस देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ बीच में भी आप बैठ सकते हैं, बीच से कुछ ऐसा व्यू नज़र आता है। भाई गाड़ी तो प्रीमियम है भाई, Fortuner भाई पचास लाख में ठीक है भाई, पैसे भी तो इसके डेढ़ करोड़ है, यानी कि तीन Fortuner आ जाती हैं। फिर अब बात करते हैं इसके अलग चीज़ की, तो भाई पीछे वाले पैसेंजर्स के लिए भी आपको BMW ख्याल रखती है, यानी कि थर्ड रो पैसेंजर्स के लिए भी आपको एक सनरूफ देखने को मिलता है जो कि अलग है। यानी कि एक सनरूफ तो हुआ ये और दूसरा सनरूफ आपको देखने को मिलता है यहाँ। भाई थर्ड रो वाले पैसेंजर्स का भी BMW ने अच्छे से ख्याल रखा है, यानी कि BMW यानी कि थर्ड रो वालों के लिए सनरूफ भी देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको एसी भी देखने को मिलेगा। और एसी कोई आगे से एडजस्ट नहीं करेगा, अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। और इनके लिए एक अलग जोन है, यानी कि तभी तो फाइव जोन हो रहा है, first zone, second, third, fourth और फिफ्थ जोन, यानी कि आपको फिफ्थ जोन एसी देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पर आपको कप होल्डर्स देखने को मिल जाते हैं, चार्जिंग चार्जिंग के पोर्ट देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको आइसोफिक्स चाइल्ड सीट का माउंट देखने को मिल जाता है और यहाँ पर भी आपको कुछ बटन्स देखने को मिलते हैं। देख रहे हो जगह जगह बटन देखने को मिलते हैं भाई, बस यही प्रीमियमनेस है। तो चलिए अब बात करते हैं इसके इंजन की, यानी कि देखते हैं इसमें कैसा इंजन देखने को मिलता है और इसमें कितनी पावर निकाल कर देता है। तो चलिए अब इंजन की बात करते हैं। भाई इसमें 3.2 लीटर पेट्रोल इंजन देखने को मिलता है जो कि सिक्स सिलेंडर है। जी हाँ, इसमें सिक्स सिलेंडर 3.0 लीटर 3000 सीसी का पेट्रोल इंजन देखने को मिलता है जो कि पावर निकाल कर देता है 375 bhp and 520 Nm का टॉर्क। जी हाँ गाइस, 350 bhp, sorry guys 375 bhp की पावर और 520 एनएम का मैसिव टॉर्क इसका इंजन निकाल कर देता है जो कि सिक्स सिलेंडर है। तो बात करते हैं इसके प्राइसिंग की, तो इसका एक्सशोरूम प्राइस है एक करोड़ बाईस लाख। जी हाँ गाइस, इसका एक्सशोरूम प्राइस है एक करोड़ बाईस लाख। बात करते हैं इसके ऑन रोड प्राइस आगरा की, तो गाइस इसका ऑन रोड प्राइस आगरा है एक लाख सॉरी एक करोड़ छत्तीस लाख। भाई क्या करें, हमेशा लाखों की गाड़ी के रिव्यू के हैं, आज पहली बार करोड़ों की गाड़ी हाथ आई है तो भाई कर, लाख ही मुँह से निकलेगा। तो भाई इसका तो भाई इसका ऑन रोड आगरा में प्राइस है एक लाख छत्तीस हजार, सॉरी एक करोड़ पच्चीस, अरे रे रे कहाँ जा रही है यार ध्यान, पागल हो गया यार करोड़ों की गाड़ी देख के सच में यार। भाई इसका ऑन रोड प्राइस है एक करोड़ छत्तीस लाख बासठ हजार आगरा के अंदर। भाई ये देख रहे हो मतलब डेढ़ करोड़ को टच कर रही है। और सबसे खास चीज बताऊं, इसका इंश्योरेंस भी भाई पांच लाख रुपए का होता है, इसमें हमको पांच लाख का तो इंश्योरेंस ही देखने को मिलेगा यार। मजा कर दिया भाई आज की वीडियो में। तो गाइस यही थी आज की वीडियो, होप करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।